Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. Discuss करेंगे आज कई टॉपिक्स हैं जिनको हम डिस्कस करने वाले हैं। NCF से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, Bloom's Taxonomy से यानी ब्लूम के वर्गीकरण से, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 से, और थर्ड टॉपिक है बेंड्यूरा का सोशल लर्निंग थियरी यानी बेंड्यूरा की ऑब्जर्वेशनल लर्निंग थियरी कह देते हैं, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। तो डिस्कस करेंगे इन तीन थियरीज को या तीन कॉन्सेप्ट्स को जो आपको फॉर श्योर हेल्प करेंगे कई नंबर दिलाने में, चाहे CTET हो या बाकी टीचिंग एग्जाम्स हो। कोई भी मेरे कैप का मजाक नहीं उड़ाएगा। बर्फ नहीं पड़ रही है दिल्ली में, लेकिन मेरा मन है तो इसलिए लगाया है, ठीक है। बाहर से आई हूँ अभी, इसलिए लगाया हुआ है, पता चले कमेंट्स में मजे ले रहे हो, है? चलो आ जाओ वापस से। ऐसे बर्फ पड़ रही है, ठीक है, बाकी बातें तो ठीक है, बट जो मजाक उड़ाएगा आज वो सीधा सीधा ब्लॉक करेंगे उसको। खैर ये तो मैं मजाक कर रही हूँ, आ जाओ एक बार। चलो बहुत बढ़िया, सही चल रहा है, ग्रेट। अरे बाल ठीक नहीं करने पड़ते यार कैप में, ये बहुत मजेदार बात है, समझते नहीं हो, मैं जुगाड़ू इंसान हूँ। देखो एक बार, ये एटीन सेशन है, शाम वाला सेशन होपफुली आपने देख लिया होगा, स्ट्रेटेजी बताई थी, पूरा देखना उसको तभी फायदेमंद है। इसके अलावा कल का टाइम मैनेजमेंट सेशन, ये दो ऐसे सेशन है जिसमें कुछ अलग से नहीं पढ़ाया गया, लेकिन अगर इन दोनों सेशंस को आप अच्छे से समझ लेते हैं, टाइम मैनेजमेंट CTET के एग्जाम में और आपका स्ट्रेटेजी, तो मुझे लगता है सारा खेल उसी का है। पढ़ना, पढ़ने से भी ज्यादा जरूरी है वो चीज कि इन दोनों चीजों को आप महत्व दें, ठीक है। नहीं तो पढ़ तो सभी रहे हैं आंख बंद करके, अब ये कोई सब्जेक्टिव पेपर तो है नहीं कि पांच पांच पेज का आंसर लिख के आना हो, ठीक है बात। तो ये एक बेसिक सी बात है। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, whatever you feel connected with. Start करते हैं आज का सेशन। जिसने मजाक उड़ाया देखना आप, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही देंगे क्योंकि आपको सेशन पसंद आता ही है और इसी वजह से एनर्जी भी मेरी अच्छी रहती ही है। और टेलीग्राम पे सारे आज मैंने सिक्स पेपर शेयर किए हैं प्रीवियस ईयर विद आंसर की, एटलीस्ट उन छह को तो घोल के पी जाओ, पेपर वन पेपर टू दोनों के, और आंसर की भी है तो आपके पास कोई बहाना नहीं चलेगा कि हम हम ले नहीं सकते थे, था नहीं या कुछ भी, ठीक है बात। तो फटाफट से आ जाओ। आज सर की क्लास क्यों नहीं हुई पता नहीं यार, उनका मैसेज नहीं आया, मैं भूल जाती हूँ, मैं ऑलरेडी थोड़ी सी बिजी रहती हूँ। हो जाएगी खैर, कोई दिक्कत नहीं, हो सकता है आज मुझे लग रहा है वो कहीं गए हैं शादी वादी में, खैर कोई बात नहीं, ये तो एक बात हुई। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर वन देखिए आज के लिए। दो सेशन चल रहे हैं अब आपके, सिक्स थर्टी और नाइन थर्टी। कल मैं पैसेज की बात करूंगी मोस्ट प्रोबेबली कल वाले सेशन में सिक्स थर्टी वाले, और परसों से फिर दूसरा सब्जेक्ट शुरू कर देंगे। देखो एक बार नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 की बात करें तो इसमें एक क्वेश्चन दिया गया है, बहुत बढ़िया। हाँ दिल्ली में बर्फ पड़ रही है, मनाली जैसा फील हो रहा है मुझे यहाँ, है ना। तो वैसे भी इस साल घर से तो निकलना हुआ नहीं है, घर में बैठ के फील ले लो सारी दुनिया के। देखो एक बार, एग्जैक्टली दीक्षा, नैनीताल से आ रही हो आप और हमें ब्लॉक करे, करोगे, ऐसा नहीं होने देंगे। अरे मजाक कर रही हूँ उषा। खैर ऑडियो वीडियो सब सही है ना? अब आप लोग आ ही चुके हो, पढ़ना शुरू कर दें अगर हंसी मजाक हो गया हो तो। नहीं, हंसी मजाक जरूरी है बट शुरू कर देते हैं। और ये येलो कलर, मैंने येलो कलर मेरी लाइफ में खुद ही आ जाता है। आप लोग कुछ भी देखते हैं पिक्चर्स में या कुछ भी और फिर कमेंट करते हैं येलो फेवरेट है। मेरा येलो बिल्कुल फेवरेट नहीं था, बचपन में पसंद भी नहीं था, बट ये ऑटोमेटिकली मेरी लाइफ में कहीं से भी आ जाता है। और Let's LEARN तो अपने आप में कमाल ही है, वो लोगो भी ऐसे ही रैंडमली मैंने प्लान किया था और देखो अच्छा चल रहा है, अच्छा लगता है बल्कि देखने में। अब क्या कर सकते हैं, अब तो अपना ही लिया है इसको। The national curriculum framework 2005 derives its understanding from, जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 है, वो जो अपनी समझ है, वो जो अपना बेस है, वो कहां से उसने डेराइव किया है, ये बता दीजिए फटाफट से। अगर एनसीएफ का सेशन ना देखा हो, सर्च करके पूरा पढ़ लेना, मैंने पूरी गाइडलाइंस बताई हुई हैं। क्या मेन गाइडलाइंस हैं पांच, के बच्चे को क्या है रोट लर्निंग यानी रटने से दूर लेके जाना है, लर्निंग विदाउट बर्डन करानी है, मतलब बच्चे पे बोझ नहीं होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए एग्जामिनेशन सिस्टम में, एक एनरिचिंग आइडेंटिटी बच्चे की बने जो समाज और संस्कृति और देश डेमोक्रेटाइजेशन हो उस आइडेंटिटी का, इस तरीके की आइडेंटिटी बने, है ना। ये सारी चीजें बच्चे की होनी चाहिए, रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाए आप बच्चे के वास्तविक जीवन से अधिगम को, ये बात कहता है एनसीएफ। और ये 2005 वाला एनसीएफ कौन से नंबर का है? ये फोर्थ नंबर का है। सबसे पहले 1975, फिर 88, फिर ईयर 2000 और 2005 अभी नया आने वाला है, शायद आ जाएगा जल्दी ही। ठीक है बात, कोई दिक्कत परेशानी यहां तक ठीक है? कोई समस्या है तो बताओ। थैंक यू हिमानी, इतना तो सच मत बोलिए, दिल्ली में बर्फ गिर रही है। आ जाओ आ जाओ इधर आ जाओ। देखो एक बार यार, मूड लाइट रख के पढ़ोगे तो ज्यादा अच्छे से पढ़ पाओगे। आंसर क्या होगा आपको पता है, कंस्ट्रक्टिविज्म यानी रचनावाद। रचनावाद क्या बात करेगा, इसका नाम ही है कंस्ट्रक्टिविज्म या रचनावाद, मतलब नॉलेज को कंस्ट्रक्ट किया जाता किया जा सकता है, इस बात पे फोकस होगा। कैसे एक्टिवली बच्चा सक्रिय होकर के ज्ञान का निर्माण कर सकता है, मीनिंगफुल लर्निंग कर सकता है, एक्सप्लोर करके अपने एनवायरमेंट को, सबके साथ सीख करके, इसी पर बेस्ड है आपका एनसीएफ। रचनावाद एक स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है जिससे पियाजे, वाइगोत्स्की, ब्रूनर ये लोग बिलोंग करते हैं। ये सभी ये मानते हैं कि बच्चे को एक्टिव रखा जाए। रचनावाद ये मानता है कि बच्चे को एक्टिव रखा जाए। ठीक है, कॉग्निटिव थियरीज, ह्यूमनिज्म, बिहेवियरिज्म, इन सब का इससे कोई संबंध नहीं है। क्लियर बात हो गई। व्यवहारवाद तो आदत डलवाने की बात करता है, कॉग्निटिव थियरीज जो है वो ब्रेन पे ज्यादा फोकस करती हैं, यहाँ एक्टिविटी की बात हो रही है। ह्यूमनिज्म मानवतावाद है ना, जिसमें हमने कार्ल रॉजर्स और अब्राहम मैस्लो की बात की है। मैराथन सेशन देखे होंगे तो आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे। देखिए एक बार next question, according to the national curriculum framework 2005 learning is dash and dash in its character. बताइए एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग लर्निंग क्या है, फटाफट से बताओ। अरे थैंक यू कनक, आंसर करो आंसर।
बहुत ही बढ़िया, सब अपनी अपनी मर्जी से आंसर कर रहे हैं यार। एनसीएफ 2005 जब ये कहता है कि बच्चे को एक्टिविटी करा के सिखाना है, नॉलेज का, का कंस्ट्रक्शन वो कर सकता है, रियल लाइफ से जोड़ना है, रटने से अलग हटाना है, रटवाना नहीं है। सिंपल बात है कि लर्निंग इज एक्टिव, ये नहीं होगा, learning is active and social in its character. सामाजिक गतिविधि है, सब आप लोग साथ में मिलके ही सीख रहे हैं, जब हम साथ में आते हैं तो और अच्छे से सीख पाते हैं। तो लर्निंग एक्टिव तो है ही, इसमें बच्चे का सक्रिय होना तो जरूरी है ही, आप एक्टिविटी कराएं। दूसरा ये सोशल कैरेक्टर है, सोशल है अपने नेचर में, मतलब ग्रुप्स में सिखाओ, पीयर ग्रुप में सिखाओ, कोलैबोरेशन करके सिखाओ, कोऑपरेशन करके सिखाओ, ये चीजें इंपॉर्टेंट है। मतलब सहयोग कराना है, साथी समूह के साथ सिखाना है, ग्रुप में टीचिंग करनी है, प्रोजेक्ट वर्क दे सकते हो, फील्ड ट्रिप्स पे ले जा सकते हो, जहां भी बच्चा एक्टिव है और समाज में होकर के समाज की रियल प्रॉब्लम्स के लिए और रियल लाइफ के लिए सीख रहा है, दैट स्टैंड्स फॉर एनसीएफ, या फिर अच्छे के लिए ही वो स्टैंड करेगा। आगे बढ़ेंगे, देखो पैसिव नहीं हो सकता, जहां बच्चा पैसिव है वो आंसर खराब, पैसिव नहीं हो सकता। एक्टिव और simple in its character, simple कहां होता है, सिंपल थोड़ा ही है सब कुछ, ठीक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है ये देख लेते हैं। Question number 3 says according to NCF 2005 the role of a teacher has to be, यानी एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग एक शिक्षक की जो भूमिका है वो क्या है बताइए। परमिसिव है, फैसिलिटेटिव है, अथॉरिटेटिव है, डिक्टेट, डिक्टेटोरियल है, मतलब डिक्टेटरशिप, तानाशाह है। बताइए एक बार, जवाब दीजिए, जवाब। सुविधादाता, बिल्कुल, ये अलग-अलग फॉर्म में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपको मानना है कि जो एनसीएफ है वो किस पे बेस्ड है, कंस्ट्रक्टिविज्म, यानी रचनावाद पे, कि बच्चा रचना कर सकता है। कंस्ट्रक्टिविज्म को ही बिलोंग करते हैं पियाजे, वाइगोत्स्की और जेरोम ब्रूनर। फैसिलिटेटिव यानी सुविधादाता है, स्टेज सेटर है, बच्चा सीख लेगा, आप उसको मौका दीजिए, आप उसके लिए फैसिलिटीज या फैसिलिटेटिव एनवायरनमेंट बनाइए जहां आप उसके सपोर्ट के लिए तैयार हो, बट उसको हैंड होल्डिंग ना कर रहे हो, ठीक है। तो कह सकते हैं कि आप उस, जो उसको मौका दे सीखने का, सुविधा दाता हो। परमिसिव होता है कोई कुछ भी कहता रहे, टीचर ही बैठ करके बच्चों से डांट खा रहा है, उल्टा हो जाएगा। अथॉरिटेटिव मतलब डंडा हाथ में, अधिनायकवादी भी सेम ही है, तो इनको नेगेटिव मानते हैं। डेमोक्रेटिक माहौल होना चाहिए और डेमोक्रेटिक माहौल के लिए फैसिलिटेशन जरूरी है, सिर्फ सुविधादाता का काम करे बच्चा, लर्निंग अपने आप होती रहेगी अलग अलग ग्रुप्स और एक्टिविटीज के थ्रू। देखिए एक बार, role of a teacher in a class is to, यानी एक शिक्षक का क्या रोल है, क्या भूमिका है कक्षा के अंदर। फटाफट से ऑप्शन चेक कीजिए और आंसर कीजिए, जल्दी बताओ। ऐनक कहाँ गया मैम? भिजवा दिए हैं यार, इतना सेटअप हो जाता है, ये भी लगाएं, ये भी लगाएं, ऐनक भी लगाएं, हैं। आंसर कीजिए।
खैर कहे हैं तो लगा ही लेते हैं। देखिए, एक शिक्षक की भूमिका बता दीजिए क्लास के अंदर, फटाफट से आंसर करो। बच्चों को भर दे ज्ञान से वो शिक्षक, फॉलो जो टाइम टेबल को स्ट्रिक्टली फॉलो कराए, है ना, transmit knowledge in a straight fashion and prepare students for right answers. बिल्कुल सही आंसर देना चाहिए बच्चों को और बिल्कुल जो नॉलेज है उसको भर दे स्ट्रेट फैशन में। फिर है provide authentic learning situations and facilitate independent thinking in students. It is important, it is important. क्यों? क्योंकि क्या करे, एक तो ऑथेंटिक लर्निंग जो स्थायी और विश्वसनीय अधिगम है, सोर्सेज हैं, सिचुएशंस हैं, उनको अवेलेबल कराए और इंडिपेंडेंट थिंकिंग, आपकी भी थिंकिंग जागृत हो सके। ऐसा नहीं है सिर्फ आपको आंसर बता दिया काम खत्म हो गया, आपका भी थॉट उस पर जागृत हो सके, आप समझ सकें प्रॉपर चीज को, दैट इज इंपॉर्टेंट। ठीक है बात, आगे बढ़ेंगे डी ऑप्शन, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ आप नॉलेज से फिल कर दें, बच्चे कोई खाली बर्तन नहीं है। ये बात हम चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में भी समझ रहे थे। बच्चे को आपको एक पौधे की तरह ट्रीट करना है, ना कि उसको एक खाली बर्तन के रूप में। ठीक है बात, इतनी बात तो समझ आ ही गई होगी मेरे ख्याल में। ये इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है मुझे लग रहा है। खैर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है टाइम टेबल को स्ट्रिक्टली फॉलो कराने से क्या हो जाएगा, मतलब डिसिप्लिन सब कुछ नहीं है, डिसिप्लिन ऑटोमेटिकली आ जाएगा यदि इंटरेस्ट है बच्चे का सीखने में। तो अगर आप इंटरेस्ट बना पाए तो हम लोग यहाँ साढ़े सात हजार लोग इंटरेस्ट की वजह से जुड़े हुए हैं, कोई डिसिप्लिन कोई जबरदस्ती है। मैं कई बार खुद लेट आ जाती हूँ, कई बार मुझे नहीं पता कौन लोग आए हैं कौन लोग आज नहीं आए हैं, आप लोग खुद आते हैं। दैट मीन्स कि सीखने में मजा आ रहा है, जरूरी नहीं है स्ट्रिक्ट टाइम टेबल ही हो, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए टाइम टेबल में। फिर है ट्रांसमिट नॉलेज है ना स्ट्रेट फैशन, ये नहीं है बस भर दो बच्चे में नॉलेज, नहीं होगा उससे। नॉलेज का कंस्ट्रक्शन कराना है, ऐसे मौके देने हैं जहां बच्चा स्वतंत्र रूप से सोच सके, हम थिंकिंग बीइंग्स बन सके। ठीक है, बस एक्सेप्ट ना कर लें कुछ भी एज इट इज। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पर, थर्टी वन क्वेश्चन हैं, स्पीड से करेंगे। Which one of the following best describes the role of text books in the classroom, यानी कक्षा में पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा एग्जाम्पल, सबसे अच्छा वर्णन, सबसे सूटेबल बात बुक के बारे में, है ना, बताओ कौन सी होगी, फटाफट से बताओ, आंसर करो, आंसर जल्दी आंसर करो, कोई बफरिंग नहीं है, बहाने मत लगाया करो आंसर करने के चक्कर में, और लाइक शेयर कर दिया करो आके, अच्छा लगता है, है ना, कृपा आती रहेगी। बताओ एक बार, टोपा लगाने का जी किया इसलिए लगा लिए, जल्दी बताइए। फाइव का डी, इनमें से कौन सी एक चीज जो है वो टेक्स्ट बुक के बारे में बेस्ट है, टेक्स्ट बुक के रोल के बारे में बेस्ट है? तो हम कह सकते हैं they are one of the resources and reference materials available in the classroom. आज शाम भी मैं स्ट्रेटेजी में यही बात कर रही थी, किताबें क्या हैं, एक संसाधन के रूप में है, सब कुछ नहीं है बुक्स कि टीचर को सिर्फ चैप्टर वाइज बुक्स पढ़ाते जाना है और कुछ नहीं पता हो, इससे नहीं चलेगा। बच्चों को आपको सोचने का भी मौका देना है, एक्टिविटी का भी मौका देना है, उसको विजुअल एड्स भी यूज करने हैं, ऑडियो वाले भी यूज करने हैं, दोनों तरह के भी यूज करने हैं, मतलब हर चीज का इस्तेमाल करना है। जरूरी नहीं है सिर्फ बुक्स ही सब कुछ है, सिर्फ सिलेबस खत्म खत्म कराना टीचिंग नहीं है। तो books one of the resources हैं, सर्वो सर्वा नहीं है, एवरीथिंग नहीं है।
बहुत सारे रिसोर्सेज में से, बहुत सारे संसाधनों में से एक संसाधन किताब है। ठीक है बात। होमोजेनिटी रहती है पूरे नेशन में। अरे यार किताबों में भी आप देखते हैं कितना वेरिएशन है, सब जगह पे सेम सिलेबस नहीं हो सकता। They provide guidance to teacher and parents about the course of study. इसके और भी तरीके हैं, करिकुलम प्रोवाइड कराता है गाइडेंस, ठीक है। They form the most essential learning resource in a resource starved context. अब ये ऐसी बात हो गई कि जहां रिसोर्सेज ही नहीं है वहां पर वो होंगी तो बाकी चीजें भी हो सकती थी, तो सेट नहीं बन पा रही है बात, एक एक लॉजिकल आंसर नहीं मिल पा रहा है। बुक्स की बात आएगी तो they are one of the resources, not everything. मतलब बहुत सारे संसाधनों में से एक अच्छा संसाधन है किताब, पुस्तक अगर आप कहना चाहें तो। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, which of the following statements about children are correct. बच्चों के विषय में कौन सी एक बात जो है वो सही है? पहला ऑप्शन है बच्चे क्या हैं, पैसिव रेसिपिएंट हैं यानी निष्क्रिय ज्ञान के प्राप्तकर्ता हैं, या फिर प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं, या फिर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर्स हैं, या फिर children are active explorers of the environment यानी वो एक्टिव एक्सप्लोरर हैं एनवायरमेंट के। बताइए एक बार फटाफट से जल्दी। अनुराग सिंह नाम ले दिया आपका। Relatively permanent change in behaviour is called learning. इस सापेक्ष रूप से स्थायी परिवर्तन को हम अधिगम कहते हैं। बात कर लेंगे किस दिन इस चैप्टर पे भी, फटाफट से आंसर करो अभी तो। चिल्ड्रन आर प्रॉब्लम सॉल्वर्स, बहुत बढ़िया बात है। एक्टिव एक्सप्लोरर्स में क्या समस्या थी ये बताना जरा, कौन कौन सा? देखो आंसर यहां से चूज करना है, इसी बात की मैंने बात की थी, मैचिंग वाले क्वेश्चंस और कई सारे एक साथ चूज करने में आप गलतियां कर देंगे आते हुए भी। बच्चे पैसिव नहीं हो सकते, इस बात को ध्यान में रखना। जहां भी पैसिव निष्क्रिय कर दिया बच्चों को तो मतलब आपने रोबोट बना दिया, उनको बिठा दिया बस और भर रहे हो आप, ठीक। बच्चे को एक्टिव होना है यानी प्रॉब्लम सॉल्वर होगा, समस्या समाधान करता होगा तो अच्छे से सीख पाएगा। साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर, लिटिल साइंटिस्ट भी कहा है प्याजे ने। कल प्याजे वाइगोत्स्की पढ़ के आना, प्याजे करेंगे कल, कल शाम को प्याजे डिस्कस करेंगे। Children are active explorers of the environment, it is important. तो कह सकते हैं ए ऑप्शन को छोड़ के बाकी सारे सही हैं, बी सी डी, यानी फोर्थ ऑप्शन इज राइट। तो पेपर में ध्यान से ऐसा मत करना कि फर्स्ट या सेकंड में से कोई लगा दो, यहां पे देख के मार्क करना, नहीं तो गलती निश्चित है। एक आध नंबर भी ऐसे चला जाएगा ना तो दिक्कत होगी फिर, ठीक। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, knowing the naive conceptions that students bring to the classroom. इसको ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस भी कह देते हैं नाइव को। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, एक क्वेश्चन निश्चित रूप से आता है हर बार, ये मैंने इसी में शामिल कर दिया है क्योंकि इससे हम रिलेट कर सकते हैं। बताइए एक बार, नाइव कॉन्सेप्ट्स जो बच्चे क्लासरूम में लेकर के आते हैं उनके बारे में आपका क्या ख्याल है, बताइए। कॉल my name, नाम नहीं लूंगी, मयंक ले लिया है, लेकिन फटाफट से आंसर करो बहुत तेजी के साथ, बहुत ही तेजी के साथ।
उत्तम ऐसा नहीं है मैं कोई रैंडम नाम लेती हूँ, आठ हजार लोग हैं यार, ऐसा मैं सोच के थोड़ी नाम लूंगी। सेवंथ का सी कह रहे हैं आप लोग। नाइव कॉन्सेप्शंस, भोली अवधारणाएं कह लीजिए आप इनको, या जो भी आप कहना चाहें, वैकल्पिक अवधारणाएं भी कहते हैं इनको, दूसरा नाम जो है इनका, ठीक। आप जानते हैं ये नाइव कॉन्सेप्शंस का मतलब है कि आपको पता है कि बच्चे कुछ गलत कॉन्सेप्ट लेकर के क्लास में आते हैं, उनके दिमाग में कुछ गलत धारणाएं हो सकती हैं जो लॉजिक के हिसाब से या साइंटिफिक हिसाब से, फैक्चुअल तरीके से जो फैक्ट्स ना हो, जो सही ना हो, वो उनकी ओपिनियन हो सकती है। उनको लग सकता है कि जब हम ट्रेन से जाते हैं तो हमारे साथ पेड़ भी चलते हैं, है ना, या फिर चंद्रमा की अपनी लाइट है, या इस तरीके की बहुत सारी चीजें उनको लग सकती हैं जो उनको गलतफहमी हो। अब ये जो गलतफहमियां हैं ये हमें अपने एनवायरमेंट से ही बिल्ड होती हैं हमारे, इनको आपको गलत नहीं बोलना। हमारा जो आज का तरीका है मॉडर्न वे का एजुकेशन का, हम इसमें इसको ऑल्टरनेटिव वेज कहते हैं, यानी बच्चों का भी सोचने का ऑल्टरनेटिव तरीका है, वैकल्पिक धारणा है उनकी, गलत धारणा नहीं कहेंगे इसको, नाइव कॉन्सेप्ट्स कहेंगे, यानी अभी अनुभव उतना नहीं है, अनुभव की कमी वाले कॉन्सेप्ट्स। नाइव उसी को बोलते हैं ना जिसमें अनुभव की कमी हो, एक्सपीरियंस की कमी हो, तो इनको नाइव कॉन्सेप्शंस कहेंगे या फिर ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस कहेंगे, इनको रॉन्ग नहीं कहते। और इनको हम एक्सेप्ट करते हैं ताकि हम बच्चे को जान सकें कि उसके अंदर क्या-क्या धारणाएं हैं और उनको कैसे ठीक कराना है डिस्कशन के थ्रू या चैलेंज करके डिस्कशन में। यही इसका तरीका है कि आप डिस्कशन, डिस्कशन में सही जानकारी तक उसको पहुंचा दें, बजाय कि उसको डांटने के या गलत साबित करने के। ठीक है बात। तो नाइव कॉन्सेप्शंस जो बच्चा क्लासरूम में लेकर के आता है, अगर टीचर को ये बात पहले से पता होगी कि बच्चे कुछ गलत फहमियां लेकर के आते हैं, वैकल्पिक धारणाएं उनकी होती हैं क्लासरूम में, तो इससे फायदा क्या होगा ये बताइए। पहला ऑप्शन है pulls down the teacher's morale, मतलब टीचर का ही मोराल डाउन हो जाएगा इस बात से। ऐसा कुछ नहीं है, आप हर चैलेंज के लिए तैयार हैं, आप सुपर सुपरमैन और सुपर वुमेन हैं एज टीचर्स। फिर है does not serve any purpose of the teacher, teacher का कोई पर्पस सर्व नहीं होता इससे। भाई जो भी बच्चा लेके आता है ना, मैं आपको बहुत बार कह चुकी हूं, बच्चा जो लेके आया ना क्लासरूम में वो अच्छा ही है, आपको उससे बिल्डिंग बनानी है, वो नींव है, ठीक। तो इसको ऐसा भी नहीं कह सकते कि कोई पर्पस सॉल्व नहीं होगा, ये तो आपके ऊपर है, आप उसको यूज कैसे करेंगे। फिर है helps the teacher to plan teaching more meaningfully, यानी और अर्थपूर्ण ढंग से टीचर अपना लेसन प्लान कर पाएगा, ऐसे एग्जाम्पल्स ला पाएगा अगर उसको पहले से पता है कि बच्चों के दिमाग में ऐसी गलत अवधारणाएं हो सकती हैं। जैसा मैं आपको एक चीज बताती हूं एग्जाम्पल देकर के, हम मल्टीपल इंटेलिजेंस कर रहे थे अभी कल परसों, बहुबुद्धि का सिद्धांत, उसमें एक क्वेश्चन आता है, उसमें आठ प्रकार की गार्डनर ने बुद्धि बताई है, उसमें एक क्वेश्चन आता है, आया हुआ क्वेश्चन है कि गार्डनर के अकॉर्डिंग कौन सी बात सही है, तो उसमें एक ऑप्शन आता है भटकाने के लिए कि गार्डनर ने कहा है आठ प्रकार के तरीके हैं सिखाने के, ये ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शन है जो आपके दिमाग में बन गया होगा इनडायरेक्टली ही, अपने आप ही, कि गार्डनर ने कहा होगा आठ प्रकार की बुद्धि होती है तो आठ प्रकार के तरीके होंगे, और ये बात सही है, जबकि ये बात गलत है, गलत धारणा बन गई है आपके दिमाग में ऐसा, है ना। ये बात सही थोड़ी है, आठ तरीके थोड़ी होंगे सिखाने के, सिखाने के सेवरल वेज हो सकते हैं, मल्टीपल वेज हो सकते हैं, बुद्धि के आठ प्रकार हैं। तो ये जो गलत धारणा ऐसी अगर मुझे पहले से पता है कि ये धारणा आपके दिमाग में बन सकती है, आप लोग ये आंसर गलत करते हैं, that means मुझे अपना लेसन प्लान करने में आसानी होगी। अब मैं जानती हूं कि आप गलतियां करेंगे कहां, तो मैं आपका डाउट वहीं सॉल्व करके या उसको क्लियर करके चलूंगी या उस चीज पे और फोकस करूंगी। जैसे मैं अभी इसी क्वेश्चन पे अटकी हुई हूं, क्यों? क्योंकि ये चीज क्लियर करनी है, इसमें कंफ्यूजन बनी रहती है। ठीक है बात, तो कह सकते हैं कि टीचर को मदद मिलेगी ये जानने से कि बच्चों के दिमाग में कुछ वैकल्पिक धारणाएं हो सकती हैं जो सही ना हो, तो उनको ठीक करने के लिए इनको गलत ना मान के विकल्प मानते हैं कि ऐसा भी सोच सकते हैं बच्चे, भाई सबके अलग-अलग कॉन्सेप्ट होते हैं। तो ये टीचर को हेल्प करेगा अर्थपूर्ण तरीके से अपने लेसन प्लान को बनाने में। फिर है next option, hampers the teachers planning. Hamper नहीं करता, है ना, हर चीज आपके रिसोर्स के रूप में काम करेगी टीचर के लिए तो एटलीस्ट। बच्चे के लिए आपकी बहुत सारी एक्टिविटीज हैम्पर कर सकती हैं, आपका भेदभाव करना, आपका बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेटरी या पार्शियल होना, या फिर हम कहें तो ये सब तो एक ही बातें हो गई खैर, या फिर हम कहें बहुत ज्यादा आप अथॉरिटेटिव हैं, पैसिव एक्टिविटी या टीचर सेंटर्ड क्लासरूम रखते हैं, ये बच्चे के लिए हैम्पर कर सकती हैं। टीचर के लिए ये टीचर की जिम्मेदारी है कि वो नेगेटिव चीजों को या डिफिकल्ट चीजों को भी वो एक्सेप्ट करके प्लान करे। तो कभी भी ऐसा ऑप्शन जिसमें टीचर को आराम मिले उसको हम सही नहीं मानते। ये बात मैंने आज शाम की स्ट्रेटजी में भी कही थी। होपफुली आपको ये जो पूरा गाथा है ये समझ आ गई होगी कि मैं कहना क्या चाहती थी। शिक्षक को क्या मिलेगी, हेल्प मिलेगी अपने शिक्षण को सार्थक ढंग से बनाने में, प्लान करने में। क्वेश्चन नंबर एट देखिए एक बार। A three year old children, child होगा, a three year old child, देखिए एक बार, अगर आंसर समझ में आ गया हो तो बताओ। अरे thank you Saeed, answer समझ में आ गया कि नहीं? अरे धन्यवाद Bhavneet, we all are best. फटाफट से आंसर बताओ एक बार, समझ में आ गया कि नहीं आया? टोपी मस्त लग रही है, अच्छा धन्यवाद संदीप। आज से चौबीसों घंटे पहनेंगे, मजाक कर रही हूं, खैर जल्दी से आंसर करो। तीन साल की बच्ची है जो ये कहती है कि milk is produced by a machine at the milk booth, यानी एक क्वेश्चन एक्सपीरियंस पे जरूर आता है बच्चे के अनुभव पे, कि एक तीन साल का बच्चा ये कहता है कि जो दूध है ना वो मदर डेयरी पे ही बनता होगा, यानी मिल्क बूथ पर ही बनाया जाता होगा। अब इनमें से कौन सा एक स्टेटमेंट है जो इस बात का सही एक्सप्लेनेशन दे पाएगा? एज टीचर्स हमारी जिम्मेदारी है कि हम बच्चे को समझ पाए। बच्चे को आपको अपनी तरह नहीं देखना है कि जितना आप जानते हैं उसको भी उतना ही पता होगा, उसकी अपनी एक अलग दुनिया है, वो अपनी समझ बनाने में लगा हुआ है, तो उसको उसके तरीके से देखेंगे हम, ठीक। तो यहां पे बच्चे ने यदि ये कहा है कि तीन साल, यही खास बात है कि आपको मजाक नहीं उड़ाना होता बच्चे का, है ना, क्योंकि आपको समझना है उसको। अगर मैं बात करूं तो मिल्क जो है वो मिल्क बूथ पे बनेगा या फिर मैं कहूं मदर डेयरी पे बनेगा, ये बात तीन साल के बच्चे ने कही है। इसका मतलब क्या हो सकता है? ये जो बच्चे का आंसर है, ये जो उसका उत्तर है, ये उसके अनुभव पर बेस्ड है जो उसने दूध खरीदते वक्त लिए हैं। किससे? मिल्क बूथ से, मम्मी पापा के साथ गया होगा। या फिर the child has never seen cows, हमें क्या पता देखी है कि नहीं देखी, इसमें लॉजिक कहां है? और काउज ही देती हैं क्या दूध? भैंस भी है, बकरियां भी हैं। The child's family does not offer a stimulating environment to the child, जो परिवार है वो स्टिमुलेटिंग एनवायरमेंट, एक अच्छा एनवायरमेंट नहीं दे पा रहा। तीन साल के बच्चे को दुनिया दिखा दें, हैं, हर चीज पता होगी उसे, जरूरी नहीं है। The child has very limited exposure of the world, ये कहना भी गलत होगा। तीन साल का बच्चा क्या चाह रहे हो उससे? देखो, कमियां आपको अपने सिस्टम में, अपने मेथड में ढूंढनी है और बच्चे के अनुभव को महत्व देना है। बच्चा जो भी घर से लेके आए, चाहे वो उसकी आर्थिक स्थिति हो, चाहे वो उसका अनुभव हो, चाहे वो उसका जो भी एक वंचित, अगर वो एक बैकग्राउंड से कुछ भी हो, वो आपके लिए धरोहर है। तो हम कह सकते हैं ये बच्चे के अनुभव पर बेस्ड है, जो उसने मिल्क बूथ से दूध खरीदते समय लिया था, उसको वही पता है कि हम जाते हैं मिल्क बूथ पे डब्बा लेके और वहां से दूध मिल जाता है, तो उसने अपने अनुभव के आधार पे बत, बात बता दी। क्लियर हो गई बात? कोई समस्या परेशानी? आगे बढ़ जाएं, क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए। कंस्ट्रक्टिविज्म एज अ थियरी, यानी रचनावाद एक सिद्धांत के रूप में क्या है, बताइए एक बार फटाफट से। रचनावाद एक सिद्धांत के रूप में क्या है? शिवानी नाम ले लिया आपका, फटाफट से बताओ। सेंटा क्लॉज लग रही हूं। ये 8800 लोग देख रहे हैं और पूरे 3000 लोगों ने लाइक नहीं किया, सिर्फ सत्तावन सौ लोगों ने लाइक किया। इकतीस सौ लोग कहां हैं? गणित देख रहे हैं, बताइए एक बार। नुपुर गुप्ता बहुत बढ़िया, मेल चेक कर लूंगी नुपुर गुप्ता, आज मैं सोच रही थी आपके बारे में, मैं करा दूंगी आपकी सब्सक्रिप्शन, कोई दिक्कत नहीं है। देखो एक बार, कंस्ट्रक्टिविज्म एज अ थियरी, याद है मुझे, इतनी आसानी से नहीं भूलती हूँ, बस आप लोग हैं बहुत ज्यादा संख्या में तो मैं सबको नहीं पढ़ पाती हूँ। कंस्ट्रक्टिविज्म एज अ थियरी यानी रचनावाद जो है एक सिद्धांत के रूप में कैसा है। एम्फेसाइजेस ऑन मेमोराइजिंग इंफॉर्मेशन, देखो रटने की बात आज ही मैंने डिस्कस की थी स्ट्रेटजी में, मेमोराइज, रोट लर्निंग, इन सब पे फोकस, फोकस नहीं है। Emphasizes on the dominant role of the teacher, यानी फोकस करेगा डोमिनेंट, डोमिनेंस नहीं दिखानी है, हिटलर नहीं है आप, ठीक। Focuses on the role of imitation, नकल करने के रोल पे, जी नहीं, तीनों ही ऑप्शन हट गए, फोर्थ ही बचा है, ऐसे भी चेक करोगे, हैं। Emphasizes the role of the learner in constructing, ये बहुत ही प्यारा वर्ड है, कंस्ट्रक्शन नॉलेज का, उसके अपने अनुभवों के आधार पे बच्चे का एक्टिव होना, एक्सप्लोर करना, मीनिंग मेकिंग करना, कंस्ट्रक्शन करना, ये सब बहुत अच्छी बात है, लर्निंग बाय डूइंग होगी, ठीक। बाकी के सारे ऑप्शन गलत हैं, डोमिनेंट नहीं, फैसिलिटेटिव रोल होगा, सपोर्टिव रोल होगा टीचर का, ना कि डोमिनेटिव होगा वो, ठीक है। क्लियर है बात, समझ में आया क्या, बताओ एक बार।
सब क्लियर है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे फटाफट से। देखो तीन कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन है आज, तीन कॉन्सेप्ट के मिक्स्ड क्वेश्चन है इकतीस। देखो, teachers and students draw on one another's expertise while working on complex projects related to real world problems in classroom. शिक्षक और बच्चे एक साथ मिलकर के वास्तविक जीवन की समस्याओं या वास्तविक समस्याओं पर कुछ हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। इस स्थिति में ये जो एक चीज है इसको आप क्या कहोगे, बताइए। ट्रेडिशनल तरीका है, कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम है, टीचर सेंट्रिक है या सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट है? बताइए एक बार फटाफट से बताइए। भाई टीचर और बच्चे दोनों मिले हुए हैं, that means सामाजिक रचनावादी। अगर सिर्फ बच्चा एक्टिव होता कंस्ट्रक्टिविज्म भी कह सकते थे, वैसे एक ही बात है, जुड़े हुए हैं, लेकिन ये वाइगोत्स्की कहते हैं सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट यानी सामाजिक रचनावाद, मतलब समाज के साथ आपस में घुल मिल के जब बच्चे सीख रहे हैं तो ये सामाजिक रचनात्मक दृष्टि से सही होगा। डी ऑप्शन सिंपल आंसर, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ जाएंगे। पियाजे क्या है? रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, वाइगोत्स्की सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए एक बार। Nowadays there is a tendency to refer the wrong concepts of children as alternative conceptions. अभी एक घंटे कहानी गाई थी, अगर ये क्वेश्चन गलत किया ना पानी मत पीना आज जाके पंद्रह मिनट तक। देखो एक बार, आजकल गलत कॉन्सेप्ट्स को रॉन्ग कॉन्सेप्ट कहने की धारणा है, इसका मतलब क्या है बताइए खुद से पढ़ के। अभी समझाया था एक मिनट तक, फटाफट से हिंदी में लिखा हुआ है। आजकल बच्चों की गलत धारणाओं को वैकल्पिक धारणाएं कहने की एक प्रवृत्ति है, इसे क्या कहेंगे हम बताइए। कोई डी कह रहा है, कोई ए कह रहा है, जानवी नाम ले लिया, फटाफट से आंसर करो। अरे thank you ज्योति, शिवांगी सही है। Children's understanding being nuanced and their being passive, बच्चा पैसिव नहीं होता है सरकार। नेक्स्ट है recognition that children are capable of thinking and their thinking is different from that of adults. सुंदर बात है कि इस बात की पहचान है ये चीज कि बच्चे जो हैं वो सीखने की क्षमता रखते हैं, they are capable of thinking, वो भी सोच सकते हैं। पियाजे भी यही बात कहते हैं, बट उनकी जो थिंकिंग है वो डिफरेंट है अडल्ट से। पियाजे इसी बात को दूसरी भाषा में क्या कहते हैं, भाई अमाउंट तो सेम है बच्चे का, बच्चे भी बराबर ही मात्रा में सोचते हैं, बस काइंड डिफरेंट है, क्वालिटी डिफरेंट है, क्वांटिटी तो सेम ही है। समझ में आया क्या? कनेक्ट कर पा रहे हो? Using fancy terms, fancy fancy term कुछ नहीं है, adult like in their thinking, बच्चे प्रौढ़ों के समान हैं। ये कैसा पॉइंट हुआ? क्यों होंगे वो समान, वो अपने जैसे होंगे, बन जाएंगे धीरे धीरे एज के साथ, मैच्योरिटी के साथ। ठीक, तो हम कहेंगे इस बात को हम एक्सेप्ट करते हैं कि बच्चे की वैकल्पिक धारणा है, गलत धारणा नहीं कहते। वही एग्जांपल है जो मैं अभी आपको दे रही थी कि बच्चा ट्रेन में है तो वो सोच रहा है पेड़ भी चलते हैं मेरे साथ, है ना।
या मैं जहां जाता हूं ये चंदा मामा भी मेरे साथ चलते रहते हैं, ठीक। तो इस केस में अगर मैं बात करूं तो आप रॉन्ग ना कहकर के ऑल्टरनेटिव या नाइव कॉन्सेप्शंस कहते हैं। इसका एक रीजन ये है कि आप ये मानते हैं एटलीस्ट बच्चे ने सोचा तो सही, ये बात बताने में कि चंदा मामा मेरे साथ चलते हैं, उसने सोचा तो होगा कुछ, उसके दिमाग में विचार तो आया होगा, बेशक लॉजिक ना हो उसमें, प्री ऑपरेशनल थॉट कह सकते हो उसको आप। तो हम कह सकते हैं कि वो कैपेबल है थिंकिंग के अपने अनुभव के आधार पर, बट उनकी थिंकिंग अलग है अडल्ट से, तो इसलिए ऑल्टरनेट कह दिया हमने। भाई दो लोग हैं, आप दोस्त भी हैं दो, या आप एक रिलेशन में भी हैं दो, घर में परिवार में भी बहन भाई भी हैं दो, दो लोगों की अलग अलग धारणा हो सकती है सेम बात को लेकर के। हो सकता है आप भगवान में विश्वास रखते हो, हो सकता है मैं ना रखती हूँ, या वाइस वर्सा। तो ये ऐसा तो नहीं है कि वो गलत है या मैं गलत हूं, पता तो आपको भी नहीं है, किसी को भी नहीं है। तो ये ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस हो गए, मतलब ऑल्टरनेट वे है सोचने का दो अलग लोगों का। तो उसी तरीके से हम यहाँ पे महत्व दे रहे हैं। होपफुली ये बात आपको समझ आई होगी। एक नंबर फ्री का है, अगर समझ में आ जाए तो ये निश्चित रूप से एक क्वेश्चन आता ही है। आगे बढ़ेंगे, रटने का प्रयास मत कीजिएगा, अगर आप यहां आके रटेंगे तो मेरा गलत से चिल्लाने का घंटे भर कोई फायदा नहीं होगा। देखिए एक बार, children develop interest in the classroom when, बच्चों का जो है वो रुचि विकसित होती है बच्चों की कक्षा में कब, बताइए कब विकसित होगी रुचि? हम्म, अरे thank you Pramod Yadav ji. The teacher favours only good students, जो शिक्षक है वो सिर्फ अच्छे बच्चों को ही, जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं उनको ही एक्सेप्ट करता है, फेवर करता है, उसके फेवरेट बच्चे चार ही हैं। या फिर the teacher encourages and appreciates each student to each student to participate, यानी शिक्षक हर बच्चे को प्रोत्साहित करता है कि वो भी गतिविधियों में भाग ले। या फिर C option, they sit in the big classrooms with friends, बच्चों बच्चे जो हैं अपने दोस्तों के साथ बड़े से क्लासरूम में बैठ जाएं, इसको इससे उनकी रुचि डेवलप होगी। या फिर दे डोंट गेट होमवर्क, जब उनको होमवर्क ही ना मिले तो रुचि बन जाएगी। बताइए एक बार। देखो आंसर इसका दोनों ही नहीं हो सकते। रुचि कब बनेगी बच्चे की? जब उसको एनकरेज किया जाएगा, प्रोत्साहित किया जाएगा, हर एक बच्चे को पार्टिसिपेट करने के लिए कहा जाएगा कि सभी आंसर करो, बताओ इसका आंसर क्या है, तब जाकर के कहानी कुछ बनेगी। सिक्स थर्टी पे यही Let's LEARN पे ही हो रही है क्लास आपकी। देखो एक बार, वे बड़ी कक्षाओं नहीं होगा, शिक्षक प्रत्येक शिक्षार्थी को भाग लेने के लिए, भाई तुम भी पार्टिसिपेट करो ना। अच्छा जैसे मैं बताती हूँ, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा जो मतलब डीएलएड था, मुझे डांस वांस नहीं आता है बिल्कुल भी, लेकिन ये शिक्षक के ऊपर है कि उसको बच्चे को पार्टिसिपेट कराना कैसे है। तो हमारी फेयरवेल थी, आई थिंक हमारे सीनियर्स को हमें फेयरवेल देनी थी, तो मैम को पता था ये टेक्नोलॉजी में इसका चलता है दिमाग, तो उन्होंने कहा ठीक है ये सॉन्ग मिक्स एडिटिंग वगैरह में तुम्हें आना है। मैंने पार्टिसिपेट करना ही नहीं था क्योंकि ना तो मेरे को मॉडलिंग आती है, ना मेरे को डांस आता है, ना कुछ और आता है उस तरीके का। तो उस केस में लेकिन शिक्षक के ऊपर है, यदि वो बच्चे को थोड़ा सा समझ पाया है तो वो इन्वॉल्व कर लेगा। और मस्त मिक्सिंग हुई है कह सकते हो यूट्यूब की, वो पहली शुरुआत थी दो हज़ार पंद्रह में फर्स्ट ईयर में, तो वो एडिटिंग जो थी सॉन्ग्स की उस तरीके से मैंने की और बहुत मजेदार की, है ना। तो कह सकते हैं कि आप एनकरेज करेंगे कि वो पार्टिसिपेट करें, जिस भी एबिलिटी जिस भी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग वो कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, question number 13। The conclusion children can learn violent behavior depicted in movies may be derived on the basis of the work done by which of the following psychologist? मतलब कि बच्चे जो हैं वो वायलेंट व्यवहार, वायलेंट मतलब आक्रामक व्यवहार को मूवीज से या पिक्चर्स से या वीडियोस से सीख सकते हैं, इस बात में विश्वास कौन रखेगा, ये बता दीजिए। आपको सब आता है, बताती नहीं हूँ। <laughs> अरे खतरनाक आता है वो तो बिल्कुल, वो गाना और डांस जो है वो ऐसे बाथरूम तक सीमित होना चाहिए, रूम तक इवन। खैर ये तो एक बात अलग हुई, उन मैम से मिलवाएंगे कभी, बहुत अमेजिंग टीचर हैं। बताइए एक बार आंसर कीजिए, सी और डी ऑप्शन, डी को लॉक किया जाए, प्रमोद यादव कह रहे हैं। अरे thank you Rupali. देखिए एक बार अगर हम बात करें यहां तो आंसर है डी ऑप्शन, एल्बर्ट बेंड्यूरा। ये थियरी इनकी ना देखिए, एस सी टी कहते हैं इसको, पहले एस एल टी कहते थे, सोशल लर्निंग थियरी, आज के टाइम पे सोशल कॉग्निटिव थियरी कहते हैं, सामाजिक संज्ञानात्मक विकास का, विकास नहीं सिद्धांत, सिंपल, ठीक। इसका मतलब है समाज में जो चीजें हम होते हुए देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, अवलोकन करते हैं, वो हम सीख जाते हैं। वायलेंट बिहेवियर यदि कबीर सिंह में बच्चा देखेगा 15 साल का तो सीखेगा, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि वो भी आक्रामक चीजें सीख ले। बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट था इनका, है ना, तभी तो मूवीज में एज रेस्ट्रिक्शन लगी होती है कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है, क्योंकि वो उतने परिपक्व नहीं हुए हैं अभी, अभी वो जो देखेंगे उसका प्रभाव उन पे पड़ सकता है, और ये खतरनाक चीज है कि आप बच्चे को सही चीजें दिखाएं, वो भी जरूरी है। तो बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट जो था वो इन्होंने किया था, और इमिटेशन की भी इन्होंने बात की है कि बच्चा अनुकरण करके सीखता है, मॉडलिंग की प्रोसेस के थ्रू सीखता है, ठीक। तो आंसर हो जाएगा Albert Bandura, social cognitive theory. चाहो तो ये पूरी पूरी थियरीज यूट्यूब पे ही डाली हुई है, थोड़ी सी पुरानी है, सर्च करके पढ़ लेना, मैंने ही कराई हुई है। थियरी का नाम डालो, हिमांशी सिंह लिखो या Let's LEARN लिखो, आ जाएगी। Students observe fashion shows and try to imitate models, यानी शिक्षार्थी जो हैं वो फैशन शो को देख करके अनुकरण करने की कोशिश करते हैं। This kind of imitation may be called, इस अनुकरण को हम क्या कहेंगे, बताइए एक बार, फटाफट से बताइए। शालिनी टोपी का मजाक कोई नहीं उड़ाएगा, बता रही हूं मैं, श्राप दे दूंगी, दो दो नंबर कम हो जाएंगे पेपर में। बताओ एक बार। गीता मैम ने नहीं बोला था, पारुल मैम ने बोला था, बताओ एक बार आंसर कीजिए। भाई 9000 लोग हो गए हम जुड़ करके, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट से आंसर करो, मजाक की बात दूर रही। भाई वो बच्चे, students observe fashion shows, fashion show देख रहे हैं मूवी पे, है ना, फैशन टीवी आता था वो तो खतरनाक था खैर, And try to imitate models, अनुकरण कर रहे हैं मॉडल्स का, जैसे मॉडल्स चलती हैं वैसे चलने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है बात। इस केस में यदि हम बात करें तो ये जो इमिटेशन है इसको क्या कहेंगे, ये जो प्रकार है अनुकरण का इसको क्या कहेंगे? Generalisation, primary simulation, secondary simulation या सोशल लर्निंग। सामाजिक अधिगम है, जो समाज में होते हुए देख रहे हैं वो वो सीख ले रहे हैं, ठीक है। सोशल लर्निंग थियरी बेंड्यूरा की है, सिंपल बात। सोशियो कल्चरल थियरी नहीं है, वो वाइगोत्स्की की है। तो ये गलतियां हमें नहीं करनी, ठीक है बात। अनसीन पैसेज कल करेंगे। नहीं मजहर ऐसा नहीं है, मैं थोड़ा सा स्पीड से चल रही हूं। मॉनिटर हमें कौन करेगा, है? 9000 लोग देख रहे हैं, अगर मॉनिटरिंग का डर हो तो जीवन जीना ना छोड़ दें। देखिए एक बार थोड़ा सा टू द पॉइंट इसलिए चल रही हूँ क्योंकि फिर हम बातों में भटक जाते हैं। मैं बहुत बातों नहीं हूँ और आप लोग मेरे से भी ज्यादा हैं, तो अगर मैं कोई कमेंट बीच में लंबा ले गई तो वो टॉपिक से भटक जाएंगे और 31 क्वेश्चन है, टाइम लगेगा सॉल्व करने में। देखो, our teacher is teaching children by demonstration of a task to correct the performance of an already learned task, he is using dash method of teaching. यानी कि पहले से सीखे हुए कार्यों में सुधार लाने के लिए शिक्षण बच्चों को प्रदर्शन देकर सिखा रहा, शिक्षक बच्चों को प्रदर्शन देकर सिखा रहा है, वह शिक्षण की कौन सी विधि का प्रयोग कर रहा है? मतलब सुधार लाने के लिए प्रदर्शन, डिमॉन्स्ट्रेट करके। डिमॉन्स्ट्रेशन नहीं होता कई बार, आपने दिखा दिया कि देखो ये ऐसा होता है आपका ये पूरा क्या बोलते हैं उसको सोलर सिस्टम, आपने दिखा दिया डेमोन्स्ट्रेशन के लिए, किसी ने गलती की थी आपने दिखा दिया देखो सैटर्न की तरफ ये रिंग्स हैं, ठीक। तो ये कौन सा मेथड कहोगे आप इसको? ध्यान से आंसर करना इसका, ध्यान से आंसर करना, श्राप मत देना। <laughs> रिंकू कह रहे हैं, अरे यार रिंकू आए है पीजे मारते रहते हो हैं। देखो एक बार, मॉडलिंग, मॉडलिंग यानी प्रतिरूपण की प्रतिक्रिया कहते हैं इसको, प्रक्रिया कहते हैं। इमिटेशन कोई मेथड नहीं है, नकल करना मेथड नहीं है, नकल करना एक उसका स्टेप मान लो या फिर एक तत्व मान लो इस थियोरी का। नकल करना कोई मेथड नहीं है, ठीक है। नकल करके सीख लेते हो वो एक डिफरेंट चीज है। इस पूरी प्रोसेस को मॉडलिंग कहा जाता है। जब आप मान लीजिए टीवी में किसी को देखा या कोई चीज को देखा, डेमोन्स्ट्रेशन को करते हुए दिखाया किसी ने, मैं बता दूं आपको कि ये दो जो ये दो जो मार्कर हैं ये क्या है, ये आइडेंटिकल हैं, दैट मींस ये बिल्कुल एक जैसे हैं। ये डेमोन्स्ट्रेशन कर दिया मैंने, दिखा दिया आपको, और आपसे कहा जाएगा दो आइडेंटिकल चीजों को दिखाओ ला करके, आप भी ढूंढ के लाओगे। इसे मॉडलिंग की प्रोसेस कहते हैं। मतलब मॉडलिंग में क्या होता है, चार स्टेप है मॉडलिंग के, फटाफट से बताओ कौन कौन से चार स्टेप हैं, बताओ एक बार, चार स्टेप बताओ मॉडलिंग के कौन से कौन से हैं, फटाफट से बताओ। कैप पे भी Let's LEARN लिखवा दीजिए, लिखवा देंगे सर, अभी तो बहुत व्यस्त हैं, अकेले क्या क्या करें, बताइए एक बार। सही चल रहा है नेट, कोई दिक्कत नहीं है।
क्या 45 डेज में हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, क्यों नहीं होगा नीलम, धन्यवाद कैप की तारीफ के लिए। 45 डेज में क्या 15 दिन में भी हो जाएगा अगर आप ठीक से पढ़ पाओ तो। देखो एक बार अगर मैं बात करूं मॉडलिंग, और आपके पास 90 दिन कहां से लाओगे, जितने दिन है उसी में सोचोगे ना करने का। मॉडलिंग देखो, और मुझे कुछ ऐसा समस्या नहीं है कि कुछ चेप देना है आपको कि मैं कहूं कि नहीं हो सकता 45 दिन में। देखो एक बार अटेंशन, फटाफट से बताओ चार स्टेप मॉडलिंग की प्रोसेस के। रिटेंशन, अटेंशन का मतलब है अवधान, नहीं अटेंशन का मतलब है, क्या बोलते हैं अटेंशन को, बताओ यार फटाफट से हिंदी में। अटेंशन को जो भी बोल, ध्यान कह देंगे हम। अटेंशन का मतलब है ध्यान, रिटेंशन का मतलब है अवधान, टिकना दिमाग में। फिर है रिप्रोडक्शन, यानी आप इस चीज को करके देखेंगे, उत्पादन करेंगे इस चीज का। और फिर है रीइंफोर्समेंट या फिर मोटिवेशन, यानी जब आप उसी चीज को रिपीट करें और आपको मिल जाए रीइंफोर्समेंट, प्रोत्साहन, शाबाश कह दे कोई, तो ये लर्निंग की प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। और इन्हीं चार स्टेप्स में चलती रहती है, इसी को मॉडलिंग कहते हैं। जब आपको दिखाया गया कि ये दोनों मार्कर क्या हैं, आइडेंटिकल हैं, क्या है, आइडेंटिकल हैं, आपकी अटेंशन गई यहां, आपका ध्यान गया यहां, हाँ देखो ये दोनों मार्कर ठीक, कैमलिन लिखा है, ये लिखा है, आपका ध्यान गया। ये चीज आपके दिमाग में रह जाएगी कि आइडेंटिकल का मतलब होता है, हिमांशी ने दिखाया था दोनों मार्कर बिल्कुल एक जैसे थे, जरा भी अंतर नहीं था। दैट मींस जो बिल्कुल एक जैसे हो, जुड़वा बच्चों की बात कर रही हूं वैसे आइडेंटिकल की, मैं आइडेंटिकल ट्विंस की, ठीक है। मतलब आपके दिमाग में ये चीज रह गई। अगर अटेंशन नहीं है तो बाकी सारे स्टेप खराब हैं, अगर आप अटेंटिव ही नहीं है कहीं पे तो नहीं सीख पाएंगे। तो ध्यान आपका जाएगा, वो दिमाग में रहेगा कि ये होता है आइडेंटिकल ट्विंस या आइडेंटिकल होना मतलब बिल्कुल सेम होना। अब आप क्या करेंगे, नेक्स्ट टाइम आपने देखा किसी एक क्वेश्चन को या किन्हीं भी दो लोगों को, तो आपने ये जो सीखा था इसको आपने करना चाहा, आपने बताया अरे तुम तो आइडेंटिकल ट्विन हो, एकदम एक जैसे दिखते हो, है ना। किसी ने कहा हाँ, मैंने कह दिया अरे तुमको तो कॉन्सेप्ट आ गया भाई, वेरी गुड, शाबाश, जो भी नाम है आपका, लर्निंग हो गई। इसका और भी एक एग्जाम्पल हो सकता है, आपने मम्मी को खाना बनाते हुए देखा और आपका गया ध्यान, आपके दिमाग में रह गया कि मम्मी जो है वो गोल गोल रोटी ऐसे ऐसे बनाती हैं, और आपके दिमाग में ये चीज रह गई। अगले दिन आपने खुद इसको करना चाहा, उत्पादन करना चाहा, रिप्रोडक्शन करना चाहा इस चीज का, आपने किया, भारत का नक्शा बना, फिर भी पापा ने रीइंफोर्स कर दिया कि कोई बात नहीं, शाबाश बेटा, अगली बार ट्राई करो और अच्छा होगा, तो लर्निंग हो जाएगी और आगे और अच्छी होगी। लेकिन अगर यही रोक दिया गया, आपको डांट फटकार लगा दी गई, तो समस्या आएगी लर्निंग में। तो ये चार स्टेप होते हैं मॉडलिंग के, जिसकी बात बेंड्यूरा करते हैं कि हम डिमॉन्स्ट्रेट करके कोई चीज देख करके अगर सीखेगा बच्चा तो ये चार स्टेप्स इन्वॉल्व होंगे। ठीक है, बात समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए एक बार, क्वेश्चन नंबर 16 देखिए फटाफट से।
आंसर करो, आंसर फटाफट से, बहुत बातें करते हो, आज इंटरनेट भी दुखी कर रहा है हमारा। देखो एक बार, a teacher rebukes a student for his asking a question which the teacher considers as silly. मतलब कि एक टीचर ने, ये हमारे टाइपिस्ट महोदय से मिस्टेक हो जाती है थोड़ी थोड़ी, देखो एक टीचर ने रिब्यूक किया एक स्टूडेंट को for him asking the question, क्योंकि उसने एक क्वेश्चन पूछ लिया था उनसे, which the teacher considers as silly, और टीचर को ये मूर्खतापूर्ण क्वेश्चन लगा, अरे क्या बेकार सा क्वेश्चन पूछ लिया है, उनको ऐसा लगा। ऑब्जर्विंग दिस, इस चीज को ऑब्जर्व करने के बाद the other students become reluctant to ask questions. दूसरे बच्चे ने कहा यार बेइज्जती कर देता है ये टीचर, तो इससे नहीं पूछेंगे हम कुछ और। तो बाकी जो बच्चे थे उन्होंने ये देखते हुए कि एक बच्चे को फटकार लग गई है ऐसा करने पे कि उसने क्वेश्चन पूछ लिया था, तो हम नहीं पूछेंगे अब, वो अनिच्छुक हो गए। रिलक्टेंट का मतलब है अब उनकी इच्छा नहीं रही पूछने की सवाल। ये जो सिचुएशन है ये किस चीज का एग्जाम्पल है, फटाफट से आंसर कर दो तभी जाकर के बात बन पाएगी। रिफ्रेश कर लेना अगर इंटरनेट में कुछ समस्या आ रही हो तो। बताओ एक बार किसका एग्जाम्पल है ये, जल्दी जल्दी। मैम टोपा बहुत अच्छा लग रहा है, कैप कहते हैं वास्तव से, इंग्लिश में बात किया करो। देखो एक बार इंग्लिश में और इंग्लिश में नहीं, देखो एक बार इसको वाइकेरियस वाइकेरियस नहीं वाइकेरियस पनिशमेंट कहेंगे। एक तो मेरे भी शाह और सा में दिक्कत हो रही है, पता नहीं किसकी संगति है। वाइकेरियस पनिशमेंट, वाइकेरियस पनिशमेंट यानी प्रतिनिधिक दंड या फिर अप्रत्यक्ष। वाइकेरियस का मतलब ही होता है इनडायरेक्ट। आपने किसी और के साथ होते हुए देखा और आपको भी डर लग गया या आपको भी पनिशमेंट मिल गई। आपने देखा भाई बहन को किसी बात पे डांट पड़ी थी, आपको भी पनिशमेंट मिल गई कि मैं करूंगा तो मेरी भी अगली बार डांट पड़ेगी, तो ये इनडायरेक्ट पनिशमेंट है। किसी और बच्चे को डांट पड़ी थी, उससे बाकी बच्चे डर गए, इनडायरेक्ट वाइकेरियस। उनके साथ नहीं हुआ लेकिन उन्होंने देखा किसी के साथ होते हुए, चाहे वो टीवी में देखा हो, चाहे आस पड़ोस में कोई यूपीएससी क्लियर कर ले, तो बाकी बच्चे भी मोटिवेटेड हो जाते हैं कि हाँ भाई हम भी करेंगे। तो ये वाइकेरियस रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट हो जाएगा, यानी पुनर्बलन। वाइकेरियस पनिशमेंट भी हो सकती है यदि सामने वाले को पनिशमेंट मिल जाए तो। जैसे हम कह सकते हैं हरियाणा में कौन सी वो प्रथा है, वो शादी वादी वाला जो है, क्या है यार, नहीं एग्जैक्टली याद आ रहा मुझे, मतलब वो उसमें एन एच टेन में मूवी में भी दिखाया था, वो बेसिकली लव मैरिजेस अलाउड नहीं है उस तरीके का कुछ, तो वहां वो बिल्कुल मार दिया जा रहा है पकड़ करके या कुछ भी किया जा रहा है, क्यों दिखाना चाहते हैं वाइकेरियसली कि बाकी कोई करेगा तो उसके साथ भी यही होगा। वाइकेरियस पनिशमेंट, वाइकेरियस रीइंफोर्समेंट भी हो सकता है, वाइकेरियस लर्निंग भी हो सकती है, यानी इनडायरेक्टली आप देख करके सीख भी सकते हैं, उसको वाइकेरियस कहेंगे। दंड भी लग सकता है, आपको डर भी लग सकता है, तो उसको वाइकेरियस पनिशमेंट। अगर आपको रीइंफोर्समेंट मिले, मोटिवेशन मिले देख करके, तो वाइकेरियस रीइंफोर्समेंट। क्या हिमांशी कर सकते हैं, हम भी करेंगे। ठीक, क्लियर हो गई बात।
क्लियर हो गई? सेल्फ रीइंफोर्समेंट नहीं कहेंगे इसको, डी कैसे हो जाएगा? कौन से देश में पढ़ रहे हो आजकल? आ जाओ वापस से क्वेश्चन नंबर 17 पे आ जाओ। विच ऑफ द फॉलोइंग, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है इसलिए मैं बाकी ऑप्शंस को कंसिडर नहीं कर रही हूँ, फैक्ट है वो, बिल्कुल फैक्ट है वाइकेरियस वाला। देखो कौन बंद हुआ, देखो खाप panchayat, exactly something like that. हाँ देखो एक बार, which of the following is a process in the social observational learning theory of Bandura, यानी अधिगम आधारित सिद्धांत, बेंड्यूरा का जो अवलोकन का सिद्धांत है, सामाजिक थियरी है उनका सामाजिक अधिगम के अंदर, उनमें से कौन सी प्रोसेस यहाँ है? प्रोसेस बताइए, प्रोसेस बताइए फटाफट से बेंड्यूरा की। अभी चार प्रोसेस बताई थी, जल्दी से याद कर लो, जल्दी से याद कर लो। दिशाली हिमांशी सिंह नहीं दिखती हूं मैं, आलिया भट्ट, दिमाग है मेरे अंदर थोड़ा, बताओ एक बार आंसर करो फटाफट से, मजाक कर रही हूं खैर। देखिए आंसर कीजिए, बी ऑप्शन, कोई डी कह रहा है, सिंपल है रिटेंशन, आंसर होगा बी, अवधान या प्रतिधारण। ए आर पी आर से याद रख लो, A R P R, A for attention, R for retention, P for production, R for reinforcement. खत्म। ये चार प्रोसेस हैं मॉडलिंग की, चार स्टेप्स हैं, सिंपल आंसर। ठीक है बात, आगे बढ़ जाएं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, question number 18, the cause of learned helplessness in children is there, यानी सीखी गई सीखी गई निस्सहायता निस्सहायता का कारण क्या हो सकता है बच्चे में, कॉज। अब लर्नेड हेल्पलेसनेस क्या है पहले तो आप यही सोचिए, जल्दी बताइए। अंगे नहीं बहुत इंटरेस्टेड है मेरी लव मैरिज और अरेंज मैरिज में, मैं दोनों में से कुछ नहीं करने की इच्छुक हूँ। बताओ एक बार, अरेंज तो नहीं हो पाएगी अगर की भी तो। देखो एक बार, ऐसे घर वाले आ जाएंगे, बेटा क्या चाहते हो बताओ, आंसर करो फटाफट से, जब देखो मजाक उड़ाते रहते हो। Acquired behaviour that they will not succeed, ये व्यवहार उन्होंने एक्वायर कर लिया है, अर्जित कर लिया है कि वो सफल नहीं हो पाएंगे। ये बात अगर बच्चे के मन में बैठ गई है, इसको लर्नेड हेल्पलेसनेस कहते हैं, सीखी गई सीखी गई निस्सहायता, कि मतलब मान लिया है आपने कि यार अब तो होगा ही नहीं सीटेट क्लियर, आज तक नहीं हुआ चार बार में, अब क्या होगा। ये एक ऐसी थिंकिंग है जो बार बार फेलियर मिलने पे ये चीज आ जाती है, बट ये नहीं आनी चाहिए, आपको परसिस्टेंट रहना है, खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो ऐसा व्यवहार जिसको एक्वायर अर्जित कर लिया गया हो बार बार एक्सपीरियंसेस के बाद कि मैं तो सक्सेसफुल हो ही नहीं पाऊंगा। ठीक, बाकी ऑप्शन बिल्कुल गलत है क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन है, अब इसमें समय व्यर्थ होगा अगर बाकी के तीन ऑप्शन पे बात की जाए तो। ठीक, जब पेडागॉजिकल कॉन्टेक्चुअल क्वेश्चन होगा तो मैं बिल्कुल आपको लॉजिक दूंगी कि ये क्यों नहीं होगा, लेकिन फैक्चुअल क्वेश्चन है तो उसमें फैक्ट है तो फैक्ट है। ये देखो कई लोग तो अभी तक हंस रहे हैं।
शबीना उसी से पूछ लेना, बेचारा सर पकड़ के रोए कभी। आप कह रहे हो लकी। मीटअप में मिलेंगे बहुत जल्दी, पहले तो पेपर दे लो, मेरी चिंता बाद में कर लेना। सही है अंगिनी, अंगिनी रोज आती है, मुझे पता होता है कौन मजे ले रहा है, कोई कौन नॉर्मल बोल रहा है। देखो एक बार, सही है शिवांगी। नहीं आकृति मेरा कोई प्लान नहीं है। बहुत बढ़िया आकाश, मीटअप करेंगे करेंगे। आंसर करो फटाफट से। अब शुरू हो गए हैं Bloom's Taxonomy के सवाल, तीन टॉपिक किए हैं आज हमने इस थियरी में, फटाफट से आंसर करो। मजाक समझते हैं। एनएसएन बहुत अच्छी मूवी है, हाँ खतरनाक है यार, ऐसे रोंगटे खड़े हो गए थे, बड़ी ब्रूटल है वो, देखी भी डायरेक्ट फर्स्ट शो ही था। देखो इनमें से कौन सा एक डोमेन है लर्निंग का? आपको याद होगा बीएस ब्लूम साहब ने और उनके कॉलीग्स ने तीन एस्पेक्ट दिए हैं लर्निंग के, कॉग्निटिव यानी संज्ञानात्मक पक्ष, अफेक्टिव यानी संवेगात्मक पक्ष, और साइकोमोटर यानी कोनेटिव भी कह देते हैं इसको, हिंदी में भी बता दूंगी, रोने मत लग जाना, ठीक। कोनेटिव, फटाफट से हिंदी बताओ इनकी, बताओ अंग्रेजों बताओ। अफेक्टिव का मतलब है भावनात्मक पक्ष, भावनात्मक पक्ष। कॉग्निटिव का मतलब है संज्ञानात्मक पक्ष, कोनेटिव का मतलब है गत्यात्मक पक्ष। ठीक है, बहुत बढ़िया। गुस्सा मत हो जाएगा। अरे मजाक कर रही हूँ यार, मैं गुस्सा होंगी क्या, मैं आपके मजे लेती रहती हूँ, ये चल सकता है, ये म्यूचुअल है, है ना, अगर लिमिट में रहे तो। देखिए एक बार डोमेन की बात करें अगर, तो पक्ष, तीन पक्ष की बात की है बीएस ब्लूम ने, बेंजामिन सैमुअल ब्लूम ने। ब्लूम की टैक्सोनॉमी का मतलब है वर्गीकरण, सीखने का उन्होंने एक हायरार्की बना दी, वर्गीकृत कर दिया कि सीखने के तीन पक्ष हो सकते हैं, तीनों पक्षों को यदि आप जोड़ देंगे तो बेहतर लर्निंग होगी। ये तीन पक्ष कौन से हैं? तीन पक्ष कौन से हैं? ये तीनों पक्ष हैं। अगर तीनों से आपने जोड़ दिया तो लर्निंग बेहतर होगी। कॉग्निटिव यानी हेड, सर से, दिमाग से, सॉरी अफेक्टिव यानी फीलिंग्स, इमोशंस से, इमोशंस से यदि लर्निंग जुड़ गई तो। और थर्ड है साइकोमोटर यानी एक्टिविटी भी आपने करा दी, यानी हैंड, हैंड हार्ट और हेड की शिक्षा भी कह सकते हो आप इसको, इमोशंस को हार्ट से जोड़ सकते हो और एक्टिविटी को हैंड से, मतलब कुछ एक्टिविटी करके सीखना। ठीक है बात, थ्री एच से बिल्कुल जोड़ सकते हो इसको। ब्लूम का जो यहाँ पे सही आंसर है, जो डोमेन है, वो है अफेक्टिव यानी भावनात्मक पक्ष। लर्निंग अगर आपके इमोशंस से जुड़ जाए, अभी मैंने कोई एग्जांपल दिया होगा थोड़ी बहुत देर पहले, रियल लाइफ से एग्जांपल दिया होगा, आपके इमोशन से जुड़ गया होगा, कबीर सिंह मान लेते हैं, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें संज्ञानात्मक, मतलब आपने वो थियरी भी दिमाग से आपके जुड़ी होगी, यानी दिमाग से भी जुड़ा, तो ये दूसरा पक्ष। तीसरा साइकोमोटर, आपने, मैंने आपको करके भी दिखा दिया कि यार ये देखो ये दोनों आइडेंटिकल हैं। तीनों चीजें जब जुड़ जाती हैं, हेड यानी दिमाग, संज्ञान, आपका, दूसरी चीज इमोशंस, हार्ट और हैंड यानी एक्टिविटी। ठीक, साइकोमोटर को कोनेटिव भी कह देते हैं। अफेक्टिव का मतलब भावनात्मक है, इमोशंस से जुड़ा हुआ। कॉग्निटिव में छह पक्ष आ जाते हैं, जो जितने भी आपके दिमाग से रिलेटेड बातें हैं, चाहे वो नॉलेज हो, आपका कॉम्प्रिहेंशन हो, एप्लीकेशन हो, एनालिसिस हो, सिंथेसिस हो, इवैल्यूएशन हो। ठीक हो गई बात। तो तीन पक्ष में से कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर में से सिर्फ अफेक्टिव यहां है, स्पिरिचुअल पक्ष उन्होंने नहीं बताया, एक्सपीरियंशियल नहीं बताया, प्रोफेशनल नहीं बताया, तो सिर्फ बी ऑप्शन ही सही होगा। ठीक है बात। अच्छा सही है राहुल, सही है। आ जाओ आ जाओ, पढ़ने पे ध्यान दे लो, अगर पेपर क्लियर नहीं हुआ ना तो दोबारा तैयारी कर लेना, और क्या करोगे। देखो एक बार, student is aggressive in his behaviour towards his peer group and does not conform to the norms of the school, this student needs help in. यानी एक बच्चा है जिसका व्यवहार क्या है, आक्रामक है, आक्रामक है, गुस्से में रहता है एकदम, यंग, क्या बोलते हैं उसको, एंग्री यंग मैन है, ठीक, अपने पीयर ग्रुप में यानी अपने साथी समूह में ही बहुत ही चिड़चिड़ा रहता है, कई बार किसी को आक्रामक व्यवहार करता है, गुस्सा कर देगा, है ना, हाथापाई भी हो सकती है, और जो नॉर्म्स हैं स्कूल के, जो रूल्स बने हुए हैं, उनका वो पालन नहीं करता। इस बच्चे को किस पक्ष में मदद की जरूरत होगी, बताइए एक बार, फटाफट से बताओ, बताओ बताओ, आंसर कीजिए। आप कह रहे हैं अलग अलग आंसर दे रहे हो सारे के सारे। वाह वाह वाह, जूही श्री कह रही है पेपर क्लियर नहीं हुआ तो आपको छोड़ूंगी नहीं, फिर से जुड़ जाऊंगी। बहुत बढ़िया। देखो अफेक्टिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन यानी भावात्मक क्षेत्र, बट मैं चाहती हूँ ऐसा ना हो क्योंकि जुड़ने के लिए अभी आगे केवीएस भी है, डी प्लस बी भी है, बाकी एग्जाम्स भी हैं, है ना, तो क्लियर ही कर लो एक बार में। अफेक्टिव डोमेन यानी कि इमोशंस से जुड़ा हुआ, फीलिंग्स से जुड़ा हुआ। अफेक्टिव है ये, इफेक्टिव नहीं है, ध्यान रखना इसको। इफेक्टिव लिखा हो तो वो नहीं है, इफेक्टिव तो प्रभावी होता है, अफेक्टिव होता है इमोशंस से जुड़ा हुआ, अफेक्ट करे जो आपको। ठीक है, अंग्रेजी को समझिएगा। ठीक बात, ये बात क्लियर हो गई। मतलब क्योंकि बच्चे का इमोशनल एस्पेक्ट हिला हुआ है, क्योंकि वो इमोशंस कंट्रोल नहीं कर पा रहा, आक्रामक व्यवहार करता है, स्कूल के नॉर्म्स को नहीं मानता है, तो उसको अफेक्टिव डोमेन में सीखने के फीलिंग्स वाले, हार्ट वाले डोमेन में प्रॉब्लम है। ठीक है बात, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The doing aspect of behaviour falls in the, जो डूइंग एस्पेक्ट है व्यवहार का, वो कहां फॉल करेगा? डूइंग मतलब करना, करना पक्ष व्यवहार का किससे जुड़ा हुआ है? देखो टोपी, टोपी की तारीफ नहीं सुनूंगी मैं, और ना ही बुराई, और लाइक शेयर करके जाया करो जिसको सोना हो।
वाह अजय, थैंक यू शुभांगी। आंसर कीजिए फटाफट से। डूइंग एस्पेक्ट का सिंपल मतलब है कोनेटिव डोमेन। मैंने आपको बताया था कोनेटिव का दूसरा नाम साइकोमोटर या गत्यात्मक पक्ष है, यानी मोटर एक्टिविटीज करनी पड़ेंगी, फिजिकल एक्टिविटीज इसमें शामिल होंगी। डूइंग मतलब कुछ कर रही हूं मैं, दौड़ लगाने जाऊं तो डूइंग एस्पेक्ट हो गया ये, ठीक। सी ऑप्शन सीखने का गतिक क्षेत्र, ठीक है। कॉग्निटिव डोमेन तो दिमाग से रिलेटेड होता ना, सोचना, अगर थिंकिंग होता तब आप कह देते कि कॉग्निशन से जुड़ा हुआ है, ठीक है बात। अफेक्टिव है, इमोशंस की बात होती, फीलिंग की बात होती तो अफेक्टिव हो जाता। साइकोलॉजिकल कोई पक्ष नहीं बताया उन्होंने, फीलिंग की बात होती तो अफेक्टिव हो जाता। थिंकिंग की बात है, रीजनिंग की बात है तो कॉग्निटिव होगा। कोई भी एक्टिविटी करने की बात होगी तो कोनेटिव होगा। क्लियर है बात? है अंग्रेजी में कहें तो इज दैट क्लियर? बताइए एक बार। आगे बढ़ते हैं, अभी तो दस क्वेश्चन और हैं, मेरी बॉनफायर निकल जाएगी। घर वालों ने कुछ कुछ जुगाड़ किया हुआ था, बट हमारे नसीब में टोपा ही है, आग कहाँ है। देखो एक बार, which of the following cognitive verbs are used to analyse the information given, यानी कि इनमें से कौन सी एक जो कॉग्निटिव वर्ब है जिसको एनालाइज से जुड़ी हुई होगी। जो अब जिन्होंने ब्लूम की टैक्सोनॉमी पढ़ी है उनको तो समझ आएगा ये, नहीं तो नहीं आएगा। एनालिसिस एक एस्पेक्ट है ब्लूम की टैक्सोनॉमी में, आप जानते हैं नॉलेज है, कॉम्प्रिहेंशन है, एप्लीकेशन है, फिर एनालिसिस है, देन इवेल्युएशन है, ये नई वाली है, और फिर सिंथेसिस है या क्रिएटिंग है। ये कुछ सिक्स एस्पेक्ट हैं संज्ञानात्मक पक्ष में। इसमें एक एस्पेक्ट है एनालाइज करना, यानी विश्लेषण करना, एनालिसिस कहते हैं इसको, ठीक। हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स में आएगा, शुरुआती की तीन जो है वो लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स हैं, ठीक। हॉट्स और लॉट्स आपने सुना होगा। फटाफट से आंसर कीजिए। कल अनसीन अनसीन पैसे सिक्स थर्टी होगा, सिक्स थर्टी। मंदरीश पाठक पहली बार जुड़ रही हैं हमारे साथ। रात होते ही नींद आने लगती है ना आप लोगों को, कल से कोशिश करेंगे यार थोड़ा जल्दी लाएं। आंसर क्या होगा इसका बताओ। आंसर होगा इसका डिफरेंशिएट। क्लासिफाई किसमें आएगा ये जरा सोच समझ के बताना। Bloom's Taxonomy सर्च करना या तो या किताब खोलना, उसमें देखना कौन से कौन से वर्ड किस किस कैटेगरी में आते हैं। ये बहुत रेयर पूछता है इस तरीके से, बट पूछ सकता है। एनालिसिस का मतलब ही है आप डिफरेंशिएट, अंतर कर पाओ, आप टुकड़ों में तोड़ के देख पाओ, फेल हुआ तो क्यों हुआ, किस सब्जेक्ट में कितने आए थे, ठीक है बात। तो वर्गीकरण करना या अंतर करना, क्लासिफाई नहीं, अंतर करना, डिफरेंशिएट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bloom's taxonomy is a hierarchical organisation of, यानी कि ब्लूम की जो टैक्सोनॉमी है वो पदानुक्रमिक व्यवस्था है किस चीज की, बताओ चार ऑप्शंस में से किस चीज की, कीजिए जवाब दीजिए, जवाब जवाब। वाह का सर, सरफी है, हमसे मस्ती है, हमसे मस्ती, हमारे टोपा का मजाक उड़ाते हैं, छोड़ेंगे नहीं आपको। बताइए एक बार।
बहुत ही बढ़िया। चलिए शुभ रात्रि जी। देखिए कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स, कॉग्निटिव मतलब संज्ञानात्मक पक्ष, तीन पक्ष थे ना, कैप से याद रख लो, cap cap cap, Bloom taxonomy का कैप कैसे, C for cognitive, A for affective, P for psychomotor, this is CAP. ठीक है, ये है ब्लूम की टैक्सोनॉमी। तीन एस्पेक्ट हैं, कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर। ठीक, अब क्या बच्चे की जान लोगे इतने में भी याद ना हो पाए तो। देखो एक बार, अचीवमेंट गोल्स, करिकुलर, रीडिंग, इन सब की बात नहीं हुई। ब्लूम ने संज्ञानात्मक या तो यहाँ अफेक्टिव होता या तो यहाँ साइकोमोटर होता, उन तीनों में से एक ही मिलेगा, नहीं तो ऑल ऑफ the above हो जाता। ठीक हो गई बात, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 24 देख लीजिए। Which of the following represents the domain evaluating in the Bloom's revised taxonomy? Bloom की रिवाइज्ड टैक्सोनॉमी में इवैल्यूएशन जो कि सेकंड लास्ट है, हाईएस्ट नहीं है, क्या स्थिति में माना जाएगा? श्रवण, मैंने वीडियोस की प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहां से देखना शुरू करो। जिसको 21 समझ नहीं आया समझाएंगे। हाँ दिख रहे हो उषा जी, सब दिख रहे हो आप लोग, बताओ आंसर करो जल्दी। आंसर होगा judging the logical consistency of a solution. ये जो जज करना है वो इवैल्यूएशन में आएगा और क्रिएट करना सिंथेसिस में आएगा नई ब्लूम की टेक्सोनॉमी के अंदर। ये वर्ड्स हैं कुछ कुछ जो आपको Bloom Taxonomy से याद ही करने पड़ेंगे, इनका दूसरा तरीका है नहीं। समझ सकते हैं हम, बट बहुत लॉन्ग प्रोसेस है उसका और फायदा भी नहीं है। How to grades, how do grades, do होगा ये। योगेश जी अगर अंग्रेजी हमारी थोड़ी खराब होती तो आप तो बेइज्जती करा ही देते टाइपिंग के साथ, बहुत गलतियां करते हैं आजकल। देखिए, how do grades differ from marks, यानी कि ग्रेड जो है वो अंकों से कैसे अलग हैं, ये बताइए। This question belongs to which of the following classes of question. ये जो क्वेश्चन है किस क्लास से, किस कक्षा से क्वेश्चंस की, किस प्रकार से क्वेश्चन के जुड़ा हुआ है, किस प्रकार का क्वेश्चन है कि ग्रेड्स मार्क्स से अलग हैं। A plus B plus C plus ये अलग हैं 90% 60% से, ये किस प्रकार का क्वेश्चन हुआ, किस कैटेगरी में आएगा, ये बता दीजिए फटाफट से आंसर कीजिए। जी सरिता, आंसर होगा इसका क्या? एनालिटिकल, एनालाइज करना पड़ेगा, टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा, डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अभी लास्ट क्वेश्चन में यही समझा था ना, अंतर कर पाना एनालिसिस में आएगा कि आप समझ पाए टुकड़ों में तोड़ करके कि क्या सच है और क्या झूठ है, आई I mean mean, कहां गड़बड़ है। ठीक, विश्लेषणात्मक विश्लेषण करेंगे ना तोड़ करके समस्या को, इंसान को नहीं। देखिए, the behavioral terms for stating objectives like change, compute, demonstrate, discover, manipulate, modify, operate, predict, prepare, relate, show, solve, etc. pertain to which one of the following categories. ये कुछ वर्ड्स हैं ब्लूम की टेक्सोनॉमी में, तीनों एस्पेक्ट में कुछ कुछ वर्ड्स की ना एक लिस्ट सी बनी हुई है। अगर आपकी किस्मत खराब हुई तो एक आध क्वेश्चन इस तरीके का आ सकता है। वैसे सीटेट अवॉइड करता है इस तरह के क्वेश्चन, है ना। तो उसमें भारती कुमारी नाम ले लिया आपका, उसमें वो बनी हुई है टेबल्स कि डिस्क्राइब का मतलब है इसमें आएगा एप्लीकेशन में या नॉलेज में आएगा, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब है ये इसमें आएगा, अप्लाई का मतलब है एप्लीकेशन में जाएगा। तो ऐसी वर्ड्स की लिस्ट है, इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हो, नहीं तो मैं इसी में इस पीडीएफ में इंक्लूड करके दे दूंगी आपको कि वो कौन कौन से वर्ड किस किस में आते हैं। आप चाहें तो उस पर एक नजर मार लेना। पानी भी नहीं पी और ऐसे खतरनाक लोग हो आप लोग, सत्तावन मिनट से ये नहीं कहा कि पानी पी लो। खतरनाक हो यार, खतरनाक हो जी। लाइक आज काफी ज्यादा है। स्मृति अर्जुन, देखिए एक बार बिहेवियरल एस्पेक्ट ये किसमें आएगा, फटाफट से बताओ, मजाक की बात नहीं है। अरे थैंक यू रिंकू नागर, बताइए। हैव सम वाटर, हाँ हाँ याद आ गई होगी। देखो एक बार क्या है ये, discover, manipulate, modify, operate, change, predict, prepare, relate, show, solve. Application नहीं होगा क्या है? आगे बढ़ेंगे, अप्लाई करोगे इस सब में ये सब चीजें। Which of the following statements about learning is correct from a constructivist perspective? यानी कि रचनात्मकतावादी परिप्रेक्ष्य से कौन सी एक बात सही है? फटाफट से आंसर करो, समय बहुत हो चुका है। पानी नहीं पीना चाहिए मैम, बैठ के पी लेंगे यार, लो जीने दोगे कि नहीं है? जब देखो ज्ञान देते रहते हो। देखिए देखिए आंसर कीजिए फटाफट से। हिंदी में बुक आएगी 2022 में, और उससे पहले कुछ धमाल चीज आएगी जिसकी वजह से आपको बुक की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, खतरनाक, जो अब तक मैंने कभी नहीं किया है। जिस दिन CTET का पेपर हो जाएगा बता देंगे। हाँ जी रॉबिन, बात सही है आपकी, बट कितनी क्लासेस हैं ये आपको कैसे समझाएं हम, हैं? देखिए, which of the following statements about learning is correct from a constructivist perspective, यानी रचनात्मकतावादी परिप्रेक्ष्य से कौन सी एक बात सही है? रिकॉल और रिप्रोडक्शन है, रट के उगलना है, रोट मेमोराइजेशन है, जी नहीं, कंडीशनिंग बिल्कुल नहीं। लर्निंग एक ऐसी प्रक्रिया है जहां बच्चा एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करेगा नॉलेज को, ये बात कंस्ट्रक्टिविज्म मानेगा कि नॉलेज का मतलब है सक्रिय निर्माण करना ज्ञान का। डी ऑप्शन सिंपल है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, question number 28, presenting students with clear examples and non examples. भाई एग्जाम्पल जो डायरेक्टली रिलेटेड है, नॉन एग्जाम्पल्स जो इनडायरेक्टली या हिंट वगैरह से रिलेटेड है। ठीक, फटाफट से बताओ दोनों का ही यूज करना क्या सही है क्या गलत है। नुपुर मेल देख लिया भाई आपका, टेंशन मत लो आप लोग, है ना, ये करा देंगे हम। और बताइए फटाफट से आंसर करो।
आंसर करो बहुत तेजी के साथ। क्लियर एग्जाम्पल्स और नॉन एग्जाम्पल्स के साथ पेश करना आसान है। इसका मतलब है सिंपल कि ये एक बेहतर तरीका है बच्चे के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने का, उसके संपत्तियों को क्लियर करने का, क्योंकि आप डायरेक्टली एग्जाम्पल भी रिलेट कर रहे हैं और इनडायरेक्टली जो भी उससे जुड़ी हुई बातें हो सकती हैं या पक्ष हो सकते हैं या हिंट्स हो सकती हैं वो भी दे रहे हैं। ठीक, which of the following factors supports meaningful learning, यानी कि अर्थपूर्ण अधिगम को कौन सी एक चीज सपोर्ट करेगी? फटाफट से बताइए। अर्थपूर्ण का मतलब है जो आपके जीवन से जुड़ सके, जिसका कोई अर्थ हो आपके लिए, सिर्फ रटने जैसा ना हो। बताइए, नाम लो। प्रशांत राठौड़, नाम ले लिया, राठौड़, इट्स राठौड़। हाँ देखो, मीनिंगफुल लर्निंग की बात करें यदि तो कौन सा एक फैक्टर सपोर्ट करेगा मीनिंगफुल लर्निंग, जहां पे बच्चा रिलेट कर सके पढ़ने से, सिर्फ रिवॉर्ड की मोटिवेशन नहीं, सिर्फ लेक्चर नहीं, सिर्फ टेस्ट नहीं, शोइंग जेन्युइन इंटरेस्ट, सच का इंटरेस्ट, सच की रुचि टीचर दिखाए कंटेंट मैटर में जो वो पढ़ा रहा है उसमें या जो बच्चा पढ़ रहा है उसमें, ताकि बच्चे के अंदर जो है वो ओवरऑल कंसर्न पैदा हो सीखने को लेके, सीखने के लिए वो सीखना चाहे कि कुछ अच्छा मिलेगा इसलिए वो सीखेगा, यदि जीवन से जुड़ने को मिलेगा इसलिए सीखेगा, तो अर्थपूर्ण अधिगम होगा, रटना नहीं कहेंगे फिर उसको। ठीक है, सिर्फ टेस्ट से या सिर्फ रिवॉर्ड से अर्थपूर्ण अधिगम नहीं होता है। Constructivist approach suggests that dash is crucial for constructing knowledge, यानी रचनावादी जो अप्रोच है, अवधारणा है, वो किस चीज को महत्वपूर्ण मानती है नॉलेज के कंस्ट्रक्शन में, ज्ञान के निर्माण में? बताइए एक बार। देख लिया है नुपुर, देख लिया है, टेंशन नहीं लेने का। आपसे मस्ती करने में अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया आतिका। आपको मिर्जापुर सीजन थ्री में देखने की हमारी प्रबल इच्छा है। गौरव सिंह, हमने तो वो देखा नहीं है टू भी, आपको थ्री में हमें देखना है, हमने टू देखा नहीं है अपनी आंखों से, और ना ही हम इच्छुक बच्चे हैं अब देखने के। बताइए, constructivist approach suggest that rote learning, रटना जी नहीं, पनिशमेंट जी नहीं, कंडीशनिंग जी नहीं, कंडीशनिंग में भी आदत डलवा दी जाती है जैसे पावलोव के कुत्ते को डलवा दी गई थी। Prior knowledge of the learner, यानी कि विद्यार्थी का जो पूर्व ज्ञान है वो महत्वपूर्ण है ज्ञान की संरचना करने में। जो प्रायर नॉलेज है, जो प्रीवियस नॉलेज है, जो उसको पहले से आता है, उससे आप नई नॉलेज को कनेक्ट करते हैं। सिंपल बात है, उसके एक्सपीरियंसेस पे बिल्ड करते हैं न्यू नॉलेज को। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लीजिए एक बार। Dash are an important aspect of the process of meaningful construction of knowledge, यानी निम्नलिखित में से क्या ज्ञान के सार्थक संरचना की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण पहलू है, यानी कि मीनिंगफुल लर्निंग किस एक पॉइंट के थ्रू होगी, बताइए। एस्टेट के लिए लेंगे यार एक आध सेशन। देख लिया नुपुर गुप्ता, देख लिया, दुखी क्यों होते हो। ब्लूम का वीडियो अलग से है, अलग से है, बाकी मैं करा भी दूंगी किसी दिन अगर मौका मिला तो हम बताएंगे। बताइए।
आंसर कीजिए। Social interactions are important aspect of meaningful learning, क्योंकि सामाजिक अंतःक्रिया, जैसे मैं और आप डिस्कशन करें तो एक रियल नॉलेज बिल्ड होगी, एक नॉलेज का कंस्ट्रक्शन होगा, बजाय कि बस रिपीट कराते रहें, रिवॉर्ड देते रहें, स्टिमुलस रिस्पॉन्स देते रहें। ठीक हो गई बात। आउट ऑफ 31 कितने आपने ठीक किए सच में बता के जाना, कमेंट्स में हवाबाजी के लिए नहीं बताना है। कितने तीर मारे आपने आउट ऑफ 31, ये आप बता दीजिएगा, है ना। आउट ऑफ 31 आज तीन टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं हमने जो सबसे महत्वपूर्ण हो सकते थे। आंसर कर दीजिएगा फटाफट से कमेंट्स में। सेशन पसंद आया हो तो पहले तो लाइक करेंगे, फिर शेयर करेंगे, सब्सक्राइब आप कर चुके होंगे, ना किया हो तो कर लीजिएगा, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, नहीं तो नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, साढ़े छह वाली वीडियो का पता नहीं लगेगा, जैसा कि कई लोगों को नहीं लग पा रहा है। ठीक, इसके अलावा जो पीडीएफ है प्रीवियस ईयर के छह के छह पीडीएफ विद ऑफिशियल आंसर की मैं Let's LEARN स्क्वाड पे शेयर कर चुकी हूँ, उनको आप देख लीजिए। इस सेशन का पीडीएफ और लगभग हर सेशन का पीडीएफ आपको वहीं मिल जाता है, फ्री होती हैं ये सारी चीजें, इसको लेकर के टेंशन नको। ठीक है बात। आ, सुमित जी सेम ही है सभी के लिए, सेम ही है। अगर आप किसी कैटेगरी से हैं तब वो 84, आई थिंक 84 नहीं 81 के अराउंड जाता है, 55%, और अगर आप नॉर्मल हैं तब 60% CTET का मैं बता रही हूँ। ठीक है, 55 और 60 का हिसाब है। मैम आपके सारे वीडियो देख रहे हैं और नोट्स भी बना रखे हैं, और क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करते रहिए, नहीं तो मामला खराब हो जाएगा। आपको पढ़ के खुद से समझ में आनी चाहिए चीजें, क्वेश्चन सही सॉल्व होने चाहिए जब आप खुद पढ़ रहे हैं, और जल्दी सॉल्व होने चाहिए। ठीक है, धन्यवाद अंशु गो-, गोस्वामी। हिंदी का पैसेज कल बना देंगे एक वीडियो, आज चाय नहीं बनाए क्या यार, शाम में पी के ही आई थी मैं अभी बाहर से ही। अरे thank you Veena, hopefully आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और हाँ, लाइक खूब भरपूर किया है आज आप लोगों ने, और इतने सारे लोग, हम लोग इतनी रात को जुड़े हुए हैं, लगभग पौने ग्यारह बजे, हम लोग को पैंसठ मिनट हो चुके हैं जुड़े हुए। Mind blowing class with nice explanation, धन्यवाद वीना। अब आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे जियो Let's LEARN. बहुत बढ़िया, देखो कल मिलेंगे 6:30 और 9:30। ठीक, 6:30 मैं कोशिश करूंगी आपके साथ पैसेज डिस्कस कर लूं हिंदी का, क्योंकि वो सभी के लिए आता ही है, और पैसेज का अप्रोच क्या रहना चाहिए वो भी डिस्कस कर लूंगी। ठीक है, क्योंकि passage at the end of the day आपको ही प्रैक्टिस करना है, बट अप्रोच सही होनी चाहिए। चलिए बाय बाय, गुड नाइट, ध्यान रखिए अपना। सेशन दोबारा देखिएगा जहां भी कंफ्यूजन हो, क्लियर हो जाएंगी चीजें। फिर भी कोई डाउट हो, कहीं कोई कंफ्यूजन हो, जल्दबाजी में कुछ आपको लग रहा हो कहीं डाउट, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। बाय।